हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं ट्रेडिंग लैब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Bank nifty के options की। देखिए, Bank nifty के options बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल रहते हैं और Bank nifty के options मोस्टली जो प्रोफेशनल ट्रेडर्स हैं वो यूज़ करते हैं, क्योंकि देखिए Bank nifty बहुत ही ज़्यादा वॉलेटाइल है और उसके जो options को आप अगर ट्रेड करते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट देने की आपको कैपेबिलिटी रखते हैं। हाल ही में आपने देखा होगा कि देखिए, जब बहुत ज़्यादा एक छोटा से भी ट्रेंडिंग मूव आती है Bank nifty में 100-200 पॉइंट की, तो यहाँ पे जो ऑप्शन का Premium है वो सीधा मान लीजिए हंड्रेड रुपीज़ है, वहाँ से हंड्रेड से सीधा हंड्रेड सिक्सटी हो जाता है, हंड्रेड एट्टी हो जाता है, ऑलमोस्ट डबल हो जाता है अगर Bank nifty में छोटी सी सौ डेढ़ सौ पॉइंट की मूव भी आती है। तो यहाँ पे दोस्तों हम Bank nifty की options की एक बहुत ही बेहतरीन strategy आपको पेश करेंगे। सबसे पहले हम उस Bank nifty के ऑप्शन की strategy को आपको समझाएंगे, उसका जो आ, उसके ऊपर हम क्या-क्या चीज़ें यूज़ करेंगे और उसका क्या लॉजिक रहेगा वो बताएंगे, और साथ ही साथ हम उसको आपको क्रिएट करके दिखाएंगे विद प्रूफ, हम आपको बैक टेस्ट करके दिखाएंगे, बैक टेस्टेड रिजल्ट्स आपको दिखाएंगे, हवा में कोई भी बात नहीं करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आपने ट्रेडिंग लैब का यूट्यूब चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो आप कर सकते हैं। आपको यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दबाना है और बेल आइकन को प्रेस करना है दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आ गया हूँ चार्ट पे, Bank nifty के चार्ट का, Bank nifty के फ्यूचर का चार्ट मैंने ओपन कर लिया है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों हम क्या करेंगे कि हम signal पकड़ेंगे Bank nifty के फ्यूचर से और हम Bank nifty के options में ट्रेड करेंगे। जो इन द मनी वाले ऑप्शन होंगे हम उसको ट्रेड करेंगे, और जो हम signal पकड़ेंगे दोस्तों वो हम पकड़ेंगे Bank nifty के फ्यूचर से। तो यहाँ पे दोस्तों आ, मैं आपको लॉजिक बता देता हूँ, बहुत ही बेहतरीन हम यहाँ पे डबल सुपर ट्रेंड को फॉलो करेंगे। डबल सुपर ट्रेंड बहुत ही बेहतरीन strategy है। इससे पहले आ, जो मैं आपको दिखाऊं, हम डायरेक्टली यहाँ पे सुपर ट्रेंड लगा लेते हैं। एक तो हम बेसिक वाला सुपर ट्रेंड लेंगे, नॉर्मल सुपर ट्रेंड लेंगे, इसमें कोई ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करेंगे। पीरियड इसका सेवन लेंगे और मल्टीप्लायर इसका थ्री लेंगे और डायरेक्टली डन कर देंगे। सेकंड जो दोस्तों हम सुपर ट्रेंड लगाएंगे, सेकंड जो हम सुपर ट्रेंड यहाँ पे लगाएंगे, आ, हम उसको जो है डायरेक्टली, ये देखिए ये वाला सुपर ट्रेंड मेरा सेकंड वाला लग गया है। इसके अंदर हम थोड़ी सेटिंग्स को चेंज करेंगे और यहाँ पे जो इसका पीरियड थोड़ा बड़ा कर देंगे, फिफ्टी का पीरियड लेंगे और मल्टीप्लायर इसको ट्वेंटी वन लेंगे। तो दोस्तों ये कुछ सेटिंग्स मैंने अपना रिसर्च करके निकाली है और ये एक सेटिंग हम यहाँ लगाएंगे, दो सुपर ट्रेंड हम लगाएंगे, डबल सुपर ट्रेंड strategy है ये, और इसको हम बैक टेस्टेड रिजल्ट आपके सामने दिखाएंगे। तो यहाँ पे फिफ्टी ट्वेंटी वन करेंगे और इसको कर देंगे हम डन। तो देखिए कुछ ये ऐसा आ जाएगा आपके पास सुपर ट्रेंड, अगर आप देख पा रहे होंगे ये देखिए ये ये सुपर ट्रेंड जो आ रहा है, ये वाला सेवन थ्री वाला आ रहा है आपके पास, और ये बड़ा सुपर ट्रेंड जो आ रहा है वो आपके पास फिफ्टी ट्वेंटी वन वाला आ रहा है दोस्तों। तो यहाँ पे स्ट्रैटेजी बहुत ही सिंपल है, हमें ट्रेड कब लेना है, हम यहाँ पे बाय ट्रेड्स पे फोकस करेंगे, आप सेल पे भी कर सकते हैं। देखिए मार्केट कंडीशन जैसी भी चल रही हो, मार्केट अगर बहुत ही ज़्यादा बुलिश चल रही है तो हम बाय वाले ट्रेड्स पे फोकस कर सकते हैं, और मार्केट बियरिश चल रही है कि मार्केट बहुत करेक्शन में जा रही है और एक बियरिश फेज में जा रही है, तो आप यहाँ पे अपना ट्विस्ट करके उसको ट्वीक करके आप सेल साइड के ट्रेड ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ट्रेड काफ़ी सिंपल है, हमें ये देखना है कि दोनों सुपर ट्रेंड जब अलाइन हो जाते हैं, यानी मुझे बड़ा सुपर ट्रेंड देखना है कि ये बड़ा जो सुपर ट्रेंड है आ, ये सुपर ट्रेंड यहाँ पे आ, जो है ना ग्रीन कलर का होना चाहिए, मतलब प्राइस इसके ऊपर होना चाहिए, यानी प्राइस जो है वो बड़े सुपर ट्रेंड के रिस्पेक्ट में, यानी फिफ्टी ट्वेंटी वन के रिस्पेक्ट में अप ट्रेंड में होना चाहिए, प्राइस इसके ऊपर होना चाहिए। दूसरी जो हमारी एंट्री की कंडीशन रहेगी दोस्तों वो रहेगी कि जब ये प्राइस क्रॉस करके अबव चला जाता है, क्रॉस करके अबव चला जाता है मेरे छोटे सुपर ट्रेंड को। देखिए बड़े सुपर ट्रेंड में तो ये अबव होना ही चाहिए, बड़े सुपर ट्रेंड में ये हायर देन होना चाहिए, मतलब प्राइस जो है वो सुपर ट्रेंड के ऊपर चल रहा हो। और दूसरी मेरी कंडीशन ये रहेगी कि जैसे ही ये फ्लिप आता है, जैसे ही देखिए ये यहाँ पे अगर आप देख पा रहे हैं तो यहाँ पे प्राइस सुपर ट्रेंड के नीचे चल रहा था और ये डाउन ट्रेंड में चल रहा था। हम यहाँ पे क्या करेंगे, जब ये फ्लिप आ जाता है और ये सेवन थ्री को भी ऊपर की तरफ क्रॉस कर जाता है और दोनों ग्रीन हो जाते हैं, जैसे ही ये ग्रीन होगा हमारा वहां पे सिग्नल ट्रिगर हो जाएगा। और ये Bank nifty के फ्यूचर में हम बनाएंगे जो ये स्ट्रैटेजी, और इस स्ट्रैटेजी के जो और ट्रेड जो हमारे ट्रेडिंग सिग्नल्स जनरेट होंगे वो हमारे ऑप्शन के ऊपर ट्रेडिंग होगी। तो यहाँ पे दोस्तों सिंपल है, इसका लॉजिक मैं आपको इनहेरेंटली बता देता हूँ कि जो बड़ा ट्रेंड है मेरा वो फिफ्टी ट्वेंटी वन वाला, देखिए ये मैंने कुछ रिसर्च करके निकाली है आपके लिए और काफ़ी टाइम लगाया इस चीज़ पे और रिसर्च करके ये सेटिंग निकाली है फिफ्टी ट्वेंटी वन की। और ये हमारी डिफ़ॉल्ट सेवन थ्री की सेटिंग है। तो ये बता रहा है कि एक जो बड़ा ट्रेंड है और ये छोटा ट्रेंड है, ये दोनों जब अलाइन हो जाते हैं तो हमारी हाई प्रोबेबिलिटी हो जाती है कि हम जो है बड़े ट्रेंड को देख के छोटे ट्रेंड के अंदर एंट्री कर रहे हैं, तो हाई प्रोबेबिलिटी वाला ट्रेड हो जाता है आपके लिए। तो यहाँ पे आपको लॉजिक बिल्कुल समझ में आ गया होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए आपको। तो डायरेक्टली हम यहाँ पे दोस्तों चलते हैं स्ट्रीक पर, और ये स्ट्रीक में मैंने लॉगिन कर लिया है दोस्तों। ये स्ट्रीक में अब आप किसी भी ब्रोकर, जो काफ़ी सारे ब्रोकर्स की यहाँ चॉइसेस आ गई है, आपके पास ANGEL BROKING का अकाउंट है, आपके पास जो भी अकाउंट है आप वहाँ चेक कर सकते हैं, और आप ज़ीरोधा का अकाउंट है तो ज़ीरोधा से तो डायरेक्टली आप लॉगिन कर ही सकते हैं। तो यहाँ मैंने लॉगिन कर लिया है और हम यहाँ पे क्रिएट स्ट्रैटेजी पे जाएंगे और ये स्ट्रैटेजी आपके लिए बनाएंगे दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे Bank nifty Bank nifty मैं देखना चाहूँगा कि मेरा जो Bank nifty का निफ्टी बैंक है उसमें उसका जो स्पॉट क्या चल रहा है, स्पॉट प्राइस मेरा क्या चल रहा है निफ्टी बैंक का। मैंने यहाँ पे निफ्टी बैंक का चार्ट लगा दिया है और निफ्टी बैंक मेरा यहाँ पे 36,124 चल रहा है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, in the at the money की जो कॉल है वो लूँगा, जो कि एट द मनी की कॉल बनती है 36,100 की, और यहाँ पे डायरेक्टली जो है मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा 36,100। और देखिए यहाँ पे 36,100 की जो कॉल है मेरी वो 21 फरवरी वाली जो वीकली ऑप्शन है मैं वो वीकली ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा। और देखिए यहाँ पे 21 का आ रहा है तो ये मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा। ये मुझे कहेगा कि मुझे एडवांस व्यू पे जाना पड़ेगा, मैं एडवांस व्यू पे चला गया। टाइम फ्रेम हम रखेंगे फाइव मिनट्स का कि हमारे सिग्नल जनरेट होंगे फाइव मिनट पे। और यहाँ पे लॉट साइज आपको स्पेसिफाई करना होता है। जब हम स्टॉक्स में डील करते हैं तो हम यहाँ क्वांटिटी स्पेसिफाई करते हैं, तो जब हम फ्यूचर ऑप्शन में डील कर रहे हैं तो यहाँ एक लॉट पे हम काम करेंगे। और यहाँ पे देखिए हमें सिंपल लॉजिक लगाना है। यहाँ पे हम सिंबल फंक्शन यूज़ करेंगे दोस्तों। ये सिंबल फंक्शन क्या करता है, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो मैं उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा, जिसमें मैंने सिंबल फंक्शन काफ़ी डिटेल में आपको आ, समझाया हुआ है स्ट्रीक प्लेटफॉर्म का। देखिए ये करता क्या है, मैं बहुत ही ब्रीफ में आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये देखिए मैंने जो स्क्रिप्ट यहाँ ऐड करी है वो मैंने ऑप्शन की ऐड करी है, 36,100 की वीकली कॉल ऐड करी है। और जो मेरे सिग्नल जनरेट, देखिए जो सिग्नल मेरे इस पे जनरेट होंगे, लेकिन जो मेरा लॉजिक है वो मैं फ्यूचर पे जो है अपना फ्यूचर पे कोड करूँगा। मतलब फ्यूचर के अंदर मैं यहाँ पे जो है दूंगा कि फ्यूचर पे सुपर ट्रेंड जब भी अप या डाउन जाता है तो मेरे सिग्नल जनरेट हो, लेकिन जो आ, ट्रेडिंग होगी एक्चुअली ट्रेडिंग के सिग्नल यहाँ जनरेट होंगे वो मेरे ऑप्शन पे होंगे। तो ये बहुत अच्छा फीचर है दोस्तों, बहुत ही यूनिक फीचर है। और यहाँ में मैं क्या करूँगा कि सिंबल के बाद मैं लिखूंगा Bank nifty, और Bank nifty का जो फरवरी का फ्यूचर है उसके ऊपर, और सिंपल पहली मैं कंडीशन ऐड करूँगा क्लोजिंग प्राइस पे, और क्लोजिंग प्राइस मेरा जो ज़ीरो क्या है दोस्तों, ज़ीरो जो है मेरा करंट कैंडल को लेगा, और क्लोजिंग प्राइस अगर क्रॉस अबव मेरा सुपर ट्रेंड हो जाता है, कौन सा वाला, सेवन थ्री डिफॉल्ट वाला, तो सेवन थ्री को जब क्रॉस करके वो अबव चला जाता है दोस्तों तो हमें यहाँ पे ट्रेड ट्रिगर करना है। और दूसरी कंडीशन मेरी है कि बड़ा सुपर ट्रेंड भी उसमें हायर रहना चाहिए। देखिए जाहिर सी बात है जब बड़ा सुपर ट्रेंड हायर चल रहा होगा चल रहा होगा, लेकिन जब ये कंडीशन मीट हो रही होगी तो ये हमारा ट्रेड ट्रिगर नहीं होगा। जैसे ही छोटा सुपर ट्रेंड फ्लिप करके ऊपर चला जाएगा, बड़ा तो होगा ही, अब जो देखिए बड़ा बड़ा तो अप ही चल रहा है, और जैसे ही छो, छोटा सुपर ट्रेंड मेरा अप चला जाएगा मेरा ट्रेड ट्रिगर हो जाएगा। तो दूसरी कंडीशन मुझे क्या लगानी है, ये भी मुझे Bank nifty के आ, यहाँ पे वापस मुझे सिंबल लगाना पड़ेगा, और क्योंकि देखिए ये मुझे Bank nifty के फ्यूचर पे मैं जो है सिग्नल्स जनरेट कर रहा हूँ, और यहाँ पे Bank nifty का फरवरी का फ्यूचर मैंने लिया और मैंने कहा कि क्लोजिंग प्राइस, मेरा क्लोजिंग प्राइस जीरो कैंडल का जो है वो हायर देन चलना चाहिए इस टाइम फ्रेम पे भी। किससे दोस्तों, यहाँ पे हमारा आ जाएगा बड़ा सुपर ट्रेंड, तो यहाँ पे मैं दे, दे दूंगा इसकी वैल्यूज 50, यहाँ दे दूंगा दोस्तों 21 और इसको कर दूंगा डन। तो मेरा जो बड़ा सुपर ट्रेंड अप चल रहा है और जैसे ही मेरा छोटा सुपर ट्रेंड जो है वो उस प्राइस जो है अबव जाएगा, वैसे ही मेरा यहाँ सिग्नल जनरेट हो जाएगा। यहाँ पे स्टॉप लॉस कितने का लगाएंगे दोस्तों, हम 0.5% का स्टॉप लॉस लेंगे और यहाँ पे 2.75 का हम यहाँ पे टेक प्रॉफिट लेंगे। एडवांस सेटिंग आप ये देख सकते हैं कि आ, किस डेट से किस डेट तक आपको इसको रन करना है। आप चाहते हैं कोई स्पेसिफिक डेट, स्पेसिफिक ड्यूरेशन के लिए रन करना चाहें तो वहाँ कर सकते हैं। स्टार्ट टाइम देखिए, कुछ ट्रेडर्स होते हैं जो मॉर्निंग टाइम की वॉलेटिलिटी को पकड़ते हैं क्योंकि मॉर्निंग में जो है काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम्स आती हैं और आपके आफ्टरनून टाइम में आती हैं, तो यहाँ पे आप टाइम स्पेसिफाई कर सकते हैं कि आपको किस टाइम से किस टाइम तक इसको रन करना है। कैंडल स्टिक रहेगा यहाँ, हाइकन आशी इसको नहीं करना है, और यहाँ एम आई एस या सी एन सी आप जो भी करना चाहें वो कर सकते हैं। इसकी मैं आ, इसका मैं नाम दूंगा दोस्तों डबल सुपर ट्रेंड, इसका मैं नाम दूंगा simple double super trend strategy, और इसको हम कर देंगे दोस्तों क्लिक करके बैक टेस्ट। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास कुछ बैक टेस्टेड रिजल्ट्स आ गए हैं और बैक टेस्टेड रिजल्ट्स में आप देखेंगे तो यहाँ पे सेवन परसेंट आपको दिखा रहा है प्रॉफिट, यानी 1065 पॉइंट्स आपने यहाँ पे कैच करे हैं। और देखिए इसमें इसकी खास बात यह है कि यहाँ पे आपको सिग्नल्स बहुत कम मिलते हैं, लेकिन जो सिग्नल मिलते हैं उसके अंदर आपको जो लूजिंग ट्रेड्स होते हैं वो बहुत कम होते हैं और विनिंग ट्रेड ज़्यादा होते हैं, और सिग्नल भी आपको कम मिलते हैं तो आप ओवर ट्रेडिंग से भी बच जाते हैं। और देखिए यहाँ पे आ, सिग्नल्स आपके चार मिल रहे हैं, उसमें से विन्स जो हैं आपकी थ्री हैं, लूजिंग वन है, विनिंग स्ट्रीक टू की है, लूजिंग स्ट्रीक आपकी वन की है, और मैक्सिमम ड्रॉ डाउन आपका माइनस पॉइंट जीरो सिक्स एट का है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपको ट्रांजैक्शन डिटेल भी मिल जाएगी कि कब कब आपका सिग्नल जो है जनरेट हुआ। फोर्थ फरवरी को हुआ, eighth February, ninth, twelfth February, buy हुआ, सेल हुआ, कितने पॉइंट्स का आपको आ, जो है प्रॉफिट हुआ, कहाँ पे लॉसेज हो रहा है तो कितने पॉइंट का हो रहा है। तो नेट आपको देखिए एक Bank nifty के ऑप्शन में, वीकली ऑप्शन में सेवन परसेंट का प्रॉफिट, चार ट्रेड्स लिए आपने, जिसमें से तीन आपके प्रॉफिटेबल ट्रेड्स हैं, एक लूजिंग है। खास बात इसकी ये है कि हमने यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड बहुत अच्छा मेंटेन किया हुआ है। जैसा कि आप देख पाएंगे पॉइंट फाइव जब जा रहा है तो हमारा पॉइंट फाइव परसेंट जा रहा है, जब आ रहा है तो हमारा टू पॉइंट सेवन फाइव परसेंट आ रहा है। तो सिंपल सी चीज़ है कि आपको रिस्क टू रिवॉर्ड अपना फेवर में रखना पड़ता है और ये कंडीशंस हम यहाँ मेंटेन करके चलते हैं। अब चाहे तो देखिए आप इसको यहाँ डिप्लॉय कर सकते हैं और डिप्लॉय ऑल पे क्लिक करेंगे तो आपको जो बेसिक इसकी सेटिंग्स हैं वो बतानी पड़ती हैं, आप कितनी क्वांटिटी से करना चाहते हैं, लॉट साइज यहाँ पे आप एक भी कर सकते हैं, दस भी कर सकते हैं, जितना आपका आ, जितना आपके पास अवेलेबल कैश है। तो यहाँ पे स्ट्रैटेजी को कितने दिन के लिए लाइव करना है, one day, three day, one week, strategy cycle आप यहाँ स्पेसिफाई कर सकते हैं। ऑर्डर टाइप आप यहाँ पे एम आई एस या सी एन सी कर सकते हैं और इसको आप या तो पेपर ट्रेड कर सकते हैं, नहीं तो टेक लाइव कर सकते हैं। टेक लाइव करते ही आपकी स्ट्रैटेजी वेटिंग स्टेट में चली जाती है और ये अपने ट्रिगर का वेट करती है कि कब मेरा जो वो दोनों कंडीशन मीट होगी और मैं एंटर्ड स्टेट में आ जाऊंगी स्ट्रैटेजी। तो यहाँ पे दोस्तों आपके पास ये मोबाइल पे ही डायरेक्टली सिग्नल जनरेट हो जाते हैं और स्ट्रीक की अगर आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया तो आप वो कर लीजिए, वो सिग्नल जो है वो आपके पास डायरेक्टली मोबाइल पे आ जाते हैं। और स्ट्रीक की वी फोर ऐप भी अगर आपने आ, नहीं डाउनलोड की है तो वो भी वो कर लीजिए, क्योंकि देखिए मैं आ, उसके अंदर बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स हैं और उस पर भी मैंने लास्ट वीडियोस में काफ़ी एक्सप्लेन किया था और आप उसको भी देख सकते हैं। वो उस वीडियो का लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डाल दूंगा दोस्तों। तो ये दोस्तों एक बहुत ही बेहतरीन स्ट्रैटेजी मैंने आपको एक्सप्लेन करी, जिसमें मैंने आपको डबल सुपर ट्रेंड strategy समझाई, बड़ा ट्रेंड और छोटा ट्रेंड दोनों जब अलाइन हो जाते हैं तो हमें कैसे जो है सुपर ट्रेंड के बेसिस पे ट्रेडिंग करनी है, उसको हमने बैक टेस्ट किया, उसके सिग्नल्स देखे, कम सिग्नल्स मिलते हैं और प्रॉपर रिस्क टू रिवॉर्ड के साथ ये स्ट्रैटेजी हमें सेवन परसेंट का प्रॉफिट देने में जो है सक्षम है। तो यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करेंगे और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हो, Twitter, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, तो ज़रूर ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा ताकि आपके भी जो फ्रेंड्स हैं, जो वर्किंग फ्रेंड्स हैं, उनको इस चीज़ का बेनिफिट हो और वो भी इस चीज़ को, जो भी ट्रेडर्स हैं आपके कम्युनिटी में, उनको भी इस चीज़ का बेनिफिट हो और वो भी जो है इस चीज़ का फ़ायदा उठा सके। इसी के साथ thank you दोस्तों।